My dear friends, आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे economic order quantity. Economic order quantity एक ग्राफ है जो जिसमें कि सभी कॉस्ट इंक्लूड होती हैं, ordering cost, inventory carrying cost, इसमें Quantity के साथ में इसको ग्राफ के साथ में बनाया जाता है। तो इसमें कैलकुलेट किया जाता है टोटल कॉस्ट को ordering cost plus carrying cost को ऐड करते हुए। इसमें क्या है, ऐसा एक Economic order Quantity को आइडेंटिफाई किया जाता है और इस तरीके से आइडेंटिफाई किया जाता है कि जो total inventory order, ordering cost and carrying cost जो लग रही है वो कम से कम हो, यानी कि ऐसी Quantity को कितना, ऐसी कितनी क्वांटिटीज़ को ऑर्डर करे जिसमें कि ऑर्डर करने की कॉस्ट और कैरी करने की कॉस्ट कम लगे। हम लोगों ने पिछली क्लास में डिस्कस करा था कि इन्वेंट्री को ऑर्डर करने में कौन-कौन सी कॉस्ट इंक्लूड होती है, कैरी करने के लिए कौन-कौन सी कॉस्ट इंक्लूड होती है। तो हमें क्या होता है कि ऑर्डर करते टाइम में जिसकी परचेज डिपार्टमेंट हो गया, उसको ऑर्डर करने के लिए जितने भी रिक्वायरमेंट हो, ट्रांसपोर्टेशन, सभी ऑर्डरिंग कॉस्ट में आ जाएँगे। कैरिंग कॉस्ट में जो हमारे पास में रखा हुआ फिजिकली उसको कैरी करने के लिए, डॉक्यूमेंट मेंटेन करने के लिए या स्पेस का जो भी रेंट वगैरह जो आ गया वो कैरिंग कॉस्ट में आता है। तो हमें क्या है, कम से कम करना होगा। तो ऐसा कितनी Quantity हम ऑर्डर करें जिससे कि हमारी कॉस्ट, इन्वेंट्री ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट कम से कम हो। तो इस वजह से ये ग्राफ बनाया जाता है। तो इस ग्राफ में क्या है, ये कॉस्ट एसोसिएटेड होती है, ठीक है, ये है कॉस्ट और ये है ऑर्डर Quantity, यानी कि कॉस्ट और ऑर्डर Quantity. तो शुरुआत में क्या होगा कि जब हम ऑर्डर मिनिमम यानी कि Quantity अगर कम है, कम है तो कॉस्ट ज़्यादा होगी, ठीक है। जैसे जैसे यानी कि Quantity बढ़ जाएगी, बढ़ जाएगी, ऐसे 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 देखो ये Quantity यहाँ पे इस साइड में इंक्रीज़ हो रही है, ठीक है। तो इंक्रीज़ हो रही शुरुआत में देखो क्या होता है, जब हमारी कॉस्ट यानी कि जब कॉस्ट यानी कि Quantity अगर हमारी जीरो है तो कॉस्ट भी कम नहीं होगी, बट जैसे जैसे कॉस्ट इंक्रीज होगी तो कैरिंग कॉस्ट उसकी बढ़ बढ़ती रहेगी, इस तरीके से बढ़ेगी कैरिंग कॉस्ट, ठीक है। शुरुआत में कम होगी, then जितने हमारे पास प्रोडक्ट ज़्यादा होंगे उसी के अकॉर्डिंग हमें स्पेस की अवेलेबिलिटी और बढ़ानी पड़ेगी, ठीक है। तो कैरी जितना आ, हमारे पास में Quantity बढ़ती जाएँगी तो उसके अकॉर्डिंग हमें स्पेस अवेलेबल ज़्यादा करवाना पड़ेगा, तो उसके और डॉक्यूमेंट्स को ज़्यादा मेंटेन करना होगा, तो जिसकी वजह से कैरिंग कॉस्ट एक तरीके से Quantity के साथ में ऐसे बढ़ती है। बट अगर देखा जाए तो जो ऑर्डरिंग कॉस्ट है, यानी कि ऑर्डरिंग कॉस्ट जो आएगी, ऑर्डरिंग कॉस्ट जब Quantity कम होंगी, मिनिमम Quantity होगी, तो उसके लिए भी because efforts तो लगाने पड़ेंगे, ऑर्डर इशू करना पड़ेगा, परचेज डिपार्टमेंट अलग से होगा और क्या नाम है उसको ट्रांसपोर्टेशन भी रिक्वायरमेंट होगी। तो सभी चीज़ों का जब ओवरऑल कॉस्ट लगाए देखा जाए तो ऑर्डर करने के लिए जितनी Quantity कम होंगी तो उसकी कॉस्ट और ज़्यादा बढ़ती जाएगी। जैसे जैसे Quantity बढ़ती जाएगी तो ऑर्डरिंग कॉस्ट हमारी डिक्रीज़ होती जाएगी, ठीक है, इस तरीके से डिक्रीज़ होती जाएगी यहाँ से इस तरीके से। और टोटल कॉस्ट क्या होता है, दोनों कॉस्ट को जोड़ने के बाद जो कॉस्ट आती है टोटल कॉस्ट है। तो Economic order Quantity यानी कि ऐसी ऑर्डर की Quantity आइडेंटिफाई करना जो कि इकोनॉमिक हो, यानी कि जहाँ पे कैरिंग कॉस्ट और ऑर्डरिंग कॉस्ट का ग्राफ जो लाइन है जिस पॉइंट पे मीट करेंगे, जिस पॉइंट पे मीट करेंगे उसी के ही जितनी Quantity होगी और मतलब उस Quantity जो होगी जहाँ पे मीट करेंगे वो Quantity क्या होगी, Economic order Quantity, ठीक है, या इकोन यानी कि एक Economic order Quantity, यानी कि ये है Economic order Quantity जहाँ पे ए पॉइंट है, ए डैश या ए पॉइंट, यानी कि यहाँ पे टोटल कॉस्ट जिसकी कम, देखो यहाँ पे क्या हो रहा है Economic order Quantity में टोटल कॉस्ट भी कम हो रही है यहाँ पे, और दूसरी चीज़ जो ऑर्डरिंग कॉस्ट है वो भी यहाँ पे कम जा रही है, फॉल हो रही है, ठीक है। बट अगर यहाँ से बात करें टोटल कॉस्ट यहाँ से बढ़ जाएगी, है ना, यहाँ से बढ़ रही है और यहाँ पे भी ज़्यादा थे टोटल कॉस्ट, तो जहाँ पे टोटल कॉस्ट का ग्राफ फॉल करेगा, जहाँ पे मिनिमम होगा वहाँ पे उस Quantity को हम Economic order Quantity बोलते हैं। तो जिसमें मैथमेटिकल तरीके से हम कैसे निकालते हैं, क्यू इज़ द मान लिया Economic order Quantity है, O is the inventory ordering cost associated with एक ऑर्डर, यानी कि एक अगर हम एक ऑर्डर कर रहे हैं तो उसके लिए इन्वेंट्री ऑर्डरिंग ऑर्डर करने की कितनी कॉस्ट लगेगी। C is the cost per unit per item, यानी कि एक आइटम की कॉस्ट कितनी होगी। Then I is the inventory carrying cost in percentage, percentage per period, यानी कि इन्वेंट्री को कैरी करने के लिए कॉस्ट जो इंक्लूड होती है। U is the total Quantity used per period से एनुअली, यानी कि एक साल में कितनी टोटल Quantity यूज़ करने वाले हैं, यानी कि यूज़ होने वाली है। तो नंबर ऑफ परचेज ऑर्डर जो फर्निश्ड हुए हैं, कितने ऑर्डर्स किए हैं, तो पहला है total Quantity divided by economic order Quantity, यानी कि जितनी टोटल Quantity एक साल में हम लेके आएँगे, यानी कि एक साल में यूज़ होने वाली है, कितनी यूज़ होंगी, उसी के अकॉर्डिंग हम कितना ऑर्डर्स प्लेस करने हैं उसी को निकालेंगे ना। तो इकोनॉमी की जितनी अगर एक बार में जितना ऑर्डर कर रहे हैं तो उसकी Quantity कितनी होनी चाहिए, उसको डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास में इतने ऑर्डर यानी कि पर्टिकुलर ऑर्डर आ जाएँगे कि हमको इतने ऑर्डर प्लेस करने हैं एक साल के अंदर, ठीक है। यानी कि you by क्यू, ठीक है, यानी कि कितना Quantity एक साल की रिक्वायरमेंट है, then Q is the economic order quantity. Then inventory ordering cost क्या हो गई, यानी कि ऑर्डर करने की जो कॉस्ट जो लगती है उसमें कैसे आ गया, नंबर ऑफ परचेज ऑर्डर, यानी कि कितना एक साल की है ये इन्वेंट्री ऑर्डरिंग कॉस्ट, और then ordering cost per order, एक ऑर्डर में कितनी कॉस्ट लग रही है, ये क्या हो जाएगी एक साल के लिए कितना ऑर्डरिंग कॉस्ट लगेगी, वो ईयर के लिए होता है। तो अगर एक क्वेश्चन में ईयर ना हो तो उसको आप देखना होता है ईयर के अकॉर्डिंग। तो यानी कि इन्वेंट्री ऑर्डर पर ऑर्डर, एक ऑर्डर में कितनी कॉस्ट लग रही है और एक साल में कितने ऑर्डर किए गए हैं, ठीक, एक साल में इतने ऑर्डर किए गए थे इंटू ऑर्डरिंग कॉस्ट ओ से लग रही थी, ठीक है। Then average annual inventory, उसकी एवरेज निकालेंगे, ये क्यू बाई टू आ जाएगी, ठीक है। Then inventory carrying cost क्या हो जाएगी, average inventory into cost per item into inventory ordering cost into cost of percentage per period period. ये इन्वेंट्री को कैरिंग करने की कॉस्ट है, यानी कि एक साल में इन्वेंट्री को कैरी करने के लिए जो कॉस्ट लग रही है, यानी कि एवरेज इन्वेंट्री यानी कि क्यू बाई टू कितना एनुअली यूज़ हो रही है, एक आइटम की कॉस्ट सी से डिनोट किया था। Then inventory को ऑर्डर करने यानी कि inventory ordering cost in percentage per period यानी कि Q by two into C into I या इन्वेंट्री कैरिंग कॉस्ट आ जाएगी। और टोटल कॉस्ट क्या होती है, कैरिंग कॉस्ट यानी कि जो टोटल कॉस्ट आती है ordering cost plus carrying cost, ये तो थी कैरिंग कॉस्ट और ये थी carrying cost plus ordering cost हमारी जो आई थी, ये वाली जो आई थी ना ऑर्डरिंग कॉस्ट है, नंबर ऑफ ऑर्डरिंग कॉस्ट एक साल में कितनी लग रही है, तो ये इनको टोटल कॉस्ट यहाँ से इनको जोड़ देंगे, ठीक है, टोटल कॉस्ट आ जाएगी, टी से डिनोट किया है इसको, ठीक है। तो इसको यानी कि क्यू ओ इसको यानी कि इसको इन्वर्स कर दिया क्यू को सिंपल बनाने के लिए, ठीक है, और Q by two into C I. हमें क्या होता है यानी कि मिनिमाइज करनी होती है टोटल कॉस्ट, ठीक है, ये टोटल कॉस्ट है, टोटल कॉस्ट ये आ गई, बट उसको मिनिमाइज करना, मिनिमम से मिनिमम कितनी हो सकती है टोटल कॉस्ट, तो हमें जो टोटल कॉस्ट यानी कि टोटल कॉस्ट को डिफ्रेंशिएट करना होता है विद रेस्पेक्ट टू Quantity, यानी कि Quantity के साथ में हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारे पास में क्या हो जाएगी, मिनिमम टोटल कॉस्ट आ जाएगी। तो D by T divided by Q D, D Q, तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो इसको डिफ्रेंशिएट किया तो हमारे विद रिस्पेक्ट टू यानी कि क्यू के साथ में Quantity के साथ में, और इसको जीरो के इक्वल पुट किया, तो इसको जब डिफ्रेंशिएट किया ना तो ये आ जाएगा हमारे पास में, ठीक है। तो ये माइनस क्यू ओ और ये Q by minus two plus C I divided by two, तो ये आ गया। Then इसको जब हमें रीअरेंज किया इसको, क्योंकि इसको जीरो के इक्वल पुट किया था तो इसको रीअरेंज करेंगे उस, उस तरफ ले गए तो इसका माइनस हट जाएगा। Then इसके बाद हमें क्यू निकालना है, तो क्यू निकालने के लिए Q square is equal to इसको हम इस साइड ले चले गए, ठीक है, इस क्यू को इस साइड ले चले गए, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये टू Q O divided by C I और ये क्यू स्केयर के इक्वल है, then Q is equal to क्या आ जाएगा two U O divided by C I, ठीक है। तो ये हमारे क्या हो जाएगी, क्यू इज़ द Quantity, ऐसी Quantity है यानी कि जहाँ पे मिनिमम कॉस्ट होगी, ठीक है, यानी कि कॉस्ट जो कि मिनिमम होगी यहाँ पे, ठीक है, ये Economic order Quantity है, यानी कि इतनी Quantity अगर ऑर्डर करेंगे तो यहाँ पे कॉस्ट कम से कम होगी, ठीक है। तो ये था डिस्कशन, आई थिंक आपको हेल्पफुल लगा है। अगले क्लास में हम न्यूमेरिकल सोल्व कर लेंगे ताकि आपको और क्लैरिटी आ जाए। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ में। अगर आप हेल्पफुल लगी है वीडियो तो शेयर ज़रूर कर, कर लेना। Have a nice day.